ठाकुर के परिवार से कोई तो होना चाहिए। आप अब मैंने कहा पागल हो गए हैं क्या, क्या ये किस तरह की बातें कर रहे हैं और आप ये मतलब मुझे, मैं पॉलिटिक्स में कभी जाऊंगी ही नहीं, ये मेरे जो शब्द थे जी, मेरे ये शब्द थे।
जी, ये आपने बोला था नेवर से नेवर, और अब आप, अब वो कहती होंगे अब बेटा मैंने तो तुम मुझे तो बोल रही थी कि मैं नहीं जाऊं।
<laughs> कभी सोचा नहीं था मैंने कभी। वो नजर बचाते हुए फिरते हैं। वो सुक्खू जी ने भी तो कहा है ना कि इनके पिताजी हमारे जो है अध्यक्ष, यूथ अध्यक्ष बनाया हुआ था उनको। सुक्खू जी भी कहते हैं पापा जी के बारे में, तो वो अपने दोस्तों से नजरें छुपाते हुए फिरते हैं, अब क्या करेंगे।
जी।
लेकिन ये स्वाभाविक है और मैं आपको ये दिल से ये बता रही हूँ कि एक जब एक ऐसे नेता होते हैं, है ना, जो चाहे आप देखो सुभाष चंद्र बोस हुए या महात्मा गांधी हुए या एक एक लार्जर देन लाइफ जब कोई एक नेतृत्व आता है ना, तब युवा लोगों में जो एक देश के प्रति जो कहीं ना कहीं सोया हुआ था, वो हमारी जो चेतना शक्ति है वो जगाई है प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी ने, और तभी हम आकर उनसे जुड़े हैं।
तो आप कहती है आपको लग रहा है कि bjp क्योंकि राष्ट्रवादी है, प्रधानमंत्री मोदी का नेतृत्व करिश्माई है, इसलिए आप आई। लेकिन देखिए राजनीति में जब आती हैं तो आक्षेप लगते हैं, जब आपको नाचने गाने वाली कहा जाता है, इस तरह के शब्द कहे जाते हैं, तो आप कहती हैं कि मैं एक राजपूत महिला हूं, मैं लड़ना जानती हूं।
हम्म, नहीं, मैं ये देखिए, जब एक महिला जो है वो आ,
आप कहती हैं मैं नाचती नहीं हूं, मैं हड्डियां तोड़ती हूं।
<laughs> वो वो तो खैर मैं ये कहना चाहूँगी कि जो हमारी बहनें हैं, चाहे वो नाचने गाने वाली भी क्यों ना हो, उनको भी सम्मान हमें देना चाहिए, क्योंकि नृत्य शास्त्र जो है, सामवेद जो है हमारे शास्त्रों में, वो बहुत ही एक अहम वेद है।
जी
और खैर खैर मेरी जो बात रही है, मेरे जो रोल रहे हैं, हमेशा महिला सशक्तिकरण की भूमिका मेरी रही है, चाहे वो क्वीन हो या चाहे वो मणिकर्णिका हो, जयललिता हो, या you know एक बेटी जिसने अपना पूरा करियर, मुझे खानों के साथ काम करने का, जहां आप जानते हैं कोई एक्ट्रेस आज तक ऐसी नहीं हुई है जिसने खानों के साथ काम करने की जो है वो रेजिस्ट किया हो, या यश राज के साथ, या मैंने कभी इनके साथ काम नहीं किया, मैंने अपनी एक जर्नी बना के रखी। तो आइटम नंबर के खिलाफ मैंने आवाज़ उठाई, पे पैरिटी के खिलाफ, सेक्सिज्म के खिलाफ, फेयरनेस क्रीम्स के खिलाफ। तो जितना मैंने एक्टिविज्म फिल्मों में रह के किया है, एक अभी
जी, रिस्क तो आप लेती हैं हमेशा से ही, मतलब ऐसे ऐसे बड़े बड़े रिस्क ले लेती हैं कि कई बार आप पर भी भारी पड़ जाता होगा।
हाँ, भारी है।
परिवार वाले बोलते होंगे क्यों फंसा देती हो तुम हमें भी इस चक्कर में।
I mean naturally उनके लिए ये बहुत ही, अब देखिए सब भाजपाई बन गए हैं तो इनके लिए भी एक बहुत ज़्यादा, और ख़ासकर जब शिवसेना वाला जो हुआ था तो मेरी माता जी और सब बहुत ज़्यादा डर गए थे और उनके लिए एक बहुत ट्रोमेटिक फेज़ रहा था।
जी, एपिसोड हुआ
तो मैं ये कहूँगी कि जब महिलाएं जो हैं फील्ड में होती हैं तो ये शब्द आपको सुनने को मिलते हैं, चरित्र या you know या आइटम चीज़ है जो उसको देखने, इस तरह की जो चीज़ें हैं वो सुनने को मिलती हैं। लेकिन जब पुरुष होते हैं तो अक्सर ये ये वर्ड्स नहीं आते हैं, you know पुरुष कभी अपवित्र नहीं होते हैं या पुरुष कभी चीज़ होके उनको महिला जो आइटम देखने नहीं आती है।
point.
ये ये जो एक डीप रूटेड सेक्सिज्म है हमारी सोसाइटी में, We must call it out.
देखिए, क्योंकि एक महिला नेत्री है कांग्रेस की, उन्होंने आप पर एक बहुत ही खराब टिप्पणी करी जब आप, आपको टिकट मिला ही था। अ, सुप्रिया श्रीनेत, उनके इंस्टाग्राम हैंडल से एक टिप्पणी हुई और देश भर में इसका एक विरोध हुआ, अक्रॉस द पार्टी लाइन लोगों ने इसका विरोध करा। उस समय आपको लगा कि ये तो बॉलीवुड से भी खराब स्थिति है यहाँ पर, तो मतलब जो एक महिला नेत्री ने लिखा, हालांकि उन्होंने बाद में बोला गलती से उनके अकाउंट से किसी ने लिख दिया था ये, लेकिन व्हाट यू फेल्ट?
अक्सर मुझे लगता है कि यहाँ पर जो है वो बॉलीवुड से ज़्यादा बदतर स्थिति है, क्योंकि यहाँ पे तो कहते हैं कि आर्ट, आर्टिस्ट तो मतलब है ही नहीं, तो मुझे कहते हैं कि आपकी एजुकेशन ही क्या है, आप तो कुछ है ही नहीं। और मतलब जिन जो लोग खुद बी ए एम ए किए हुए हैं, तो मैं उनको कहती हूँ कि सिर्फ बी ए एम ए ही एजुकेशन नहीं होती है, you know कि आप स्क्रीन प्ले लिख सकते हैं। मैंने न्यूयॉर्क फिल्म अकेडमी में एजुकेशन ली है, क्या आप एक फिल्म को का सीन परफॉर्म कर सकते हैं, क्या आप भरतनाट्यम कर सकते हैं, तो वो उसको कुछ समझते ही नहीं है जो कला को जो है।
जी। पॉइंट ये, लेकिन जो पर्सनल अटैक हुआ आप पर, आपको जब आपके लिए इस तरह के शब्द लिखे गए तो गुस्सा आया आपको या अफसोस हुआ?
I was shocked, I was shocked क्योंकि उन्होंने जो है मेरी फिल्म प्रमोशंस, जो हमारी फिल्म होती है, हम उनकी जो प्रमोशन करते हैं वो उनके कैरेक्टर में रह के करते हैं। चाहे मैं लक्ष्मीबाई की प्रमोशन करने लग जाऊँ तो मैं पाइथनी पहन के निकलूंगी।
हम्म। जी।
ये टीम रहती है जो हमें बताती है कि भाई किस तरह से आप, अभी जैसे एक धाकड़ फिल्म में जो था मेरा एक स्पाई एजेंट जो डिफरेंट डिफरेंट जो है सडक्टिव गेटअप करके जो है इन्फॉर्मेशन, जैसे माताहारी टाइप जो कैरेक्टर रहते हैं करती है, तो वो फिल्म से जो है इवेंट, प्रमोशनल इवेंट का जो कैप्चर करके जो है वो लगा के कि इसके क्या भाव चल रहे हैं।
जी, जी। जी, जी।
I was, uh, I was shaken, I was deeply shaken about the perception, how they were putting, uh, and maybe that's what they, how they assume कि आप के कपड़ों को लेके वो आपके ऐसे भाव तय करते हैं। तो I was deeply shaken by it.
और वो भी देश की राष्ट्रीय पार्टी कांग्रेस की, अ, सोशल मीडिया हेड जो थी, उन्होंने वो बात प्रवक्ता भी।
खुद वो एक महिला, खुद महिला होकर वो इस तरह की, तो, uh, I was shaken by it कि ये क्या हो रहा है।
जी।
एंड, uh, ऑब्वियसली मुझे उस टाइम पे डर लगा कि, uh, you know कि किस तरह से जो है मुझे एनालाइज और स्क्रूटिनाइज किया जाएगा।
एक हेडलाइन आपने भी बना दी, आपने एक ऐसी बात बोली छोटा पप्पू बड़ा पप्पू, वो दिल्ली तक हेडलाइन बन गई। अब क्यों बोलने की आपको जरूरत थी? क्या आपको लगता है कि, और इस पर विक्रमादित्य ने बोला मैं कुछ नहीं बोलूंगा अब इसमें,
हम्म, नहीं देखिए, आपको भी मानना पड़ेगा कि ये कैसा इत्तेफाक है कि मैं जहाँ जहाँ जाती हूँ नेपोटिज्म मेरे पीछे पीछे घूमता है, है ना।
ये भी बात सही है।
तो कितना इत्तेफाक है ये, सोचिए। मैं खुद हैरान हूँ कि मैं, मैंने कल भी सोशल मीडिया पे लिखा कि मेरे जो प्रत्याशी हैं, एक तो वो एक राजकुमार है, ऐसे मैं तो ऐसे भी इनको फिल्म इंडस्ट्री में चाहे ऋतिक हो रणबीर हो, मैं इनको राजा बाबू बोलती रहती हूँ हमेशा, क्योंकि ये ऐसा लगता है बिगड़े हुए एकदम पीछे पीछे इनके जो है बाबा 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 करके घूमते रहते हैं, तो ऐसा लगता है जैसे बिल्कुल ऊपर से यहाँ पे ये एक सर्टिफाइड राजकुमार है।
जी। जी।
फिर इनके पिताजी हैं वो छः बार चीफ मिनिस्टर रह चुके हैं, फिर उसके बाद माता जी जो हैं और उनके पिताजी मिलकर इनके परिवार से आठ बार मेंबर ऑफ पार्लियामेंट रह चुके, आठ बार। माता जी खुद प्रदेश अध्यक्ष हैं, अभी एमपी हैं, ये खुद दस साल से विधायक हैं और ये जो खुद हैं पीडब्ल्यूडी मिनिस्टर अभी हैं इस टाइम पे, और इसके सिवाय एक और मिनिस्ट्री रूरल डेवलपमेंट की इनके पास है। भाई और कितना कितना और कितना, मतलब और भी प्रदेश में बच्चे हैं और भी युवा हैं, मतलब आप आपको तो नैतिकता के अधिकार बेस पे कहना चाहिए कि भाई अब हमारी फैमिली अब नहीं खड़ेगी, या तो हम में से कोई एक जो है वो आगे आएगा और बाकी बच्चों को भी जो है वो मौका मिलना चाहिए। लेकिन आप देखिए इनके ऐसा लगता है कि जैसे परिवारवाद का एकदम जैसे जो दीमक है वो इस प्रदेश को खा गया है। तो मुझे लगता है कि मुझे ही ये सब कैरेक्टर जो है <laughs> क्यों मिलते हैं लोग।
तो ये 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 छोटा पप्पू आपको किसी ने बताया था बोलने के लिए या आपने खुद बोल दिया था?
देखिए अब क्या होता है ना कि जो जो प्रत्यक्ष दिख रहा है लोगों को, एक तरफ आप देख लीजिए जैसे कि ये अपने राहुल गांधी जी हो गए, वो वहाँ आज़ादी के टाइम से जवाहरलाल नेहरू, इंदिरा, फिर राजीव, फिर उसकी माता जी बीस, और फिर अब मतलब कम ऑन यार, आपको
अब तो बहन उनकी कह रही है अमेठी में गई थी स्मृति ईरानी के खिलाफ प्रचार करने के लिए, रायबरेली में भी वो गई थी, उन्होंने बोला इस बार ये आप रायबरेली में एक एमपी नहीं चुन रहे, आप देश का प्रधानमंत्री चुन रहे हो राहुल जी के लिए।
तो मैं वही कह रही हूँ कि इनको नैतिकता के अधिकार आधार पे कहना चाहिए कि भाई हमारा जो हमारा जो जो परिवार है अब पीछे हट रहा है, क्योंकि और भी जो लोग हैं।
आपको लगता है ऐसा होगा पॉलिटिक्स के अंदर?
तो आपको लगता नहीं ऐसा होना चाहिए? उनको वो नहीं बच्चों को चलाना है, उन्हीं को करना है। तो खैर अब फिल्म इंडस्ट्री जिसको देखना है देख लेते हैं, बट आपको लगता है कि क्या फिल्म इंडस्ट्री जिस तरह से थ्राइव करनी चाहिए थी वैसे कर रही है?
चलिए राजनीति में तो जी
नहीं, वहाँ भी नेपोटिज्म का दीमक जो है खा गया। और इनको मिलते कौन है? मैं मैंने ही इन इनका जो है वो बेड़ा गर्क करके जैसे जैसे महिषासुर मर्दनी महिषासुर का जो है वो संहार करती है।
सारे मतलब ये नेपोटिज्म वालों का पंगा आप ही से होता है सबका।
<laughs> मुझे मैं मैं खुद परेशान हूँ भाई, मैं खुद परेशान हूँ। मैं एक बड़ी शांति के जीवन जीना चाहती हूँ। सारे ये जो पप्पू जो है मुझे ढूंढते हैं और फिर जो है वो खुद नष्ट हो जाते हैं।
कहाँ आप शांति का जीवन जीना चाहती हैं?
लोग मुझे कहते हैं फिर इसने इसको खत्म कर दिया।
अच्छा चलिए राजनीति का तो पप, छोटा पप्पू, बड़ा पप्पू, मिडिल पप्पू सब आपने बता दिया। अब ये बॉलीवुड का बड़ा पप्पू और छोटा पप्पू कौन है?
अरे बॉलीवुड में तो आपको पता है पूरी तरीके से जो है खानदानों ने उसको कैप्चर किया। वो तो मैं डे वन से आपको
तो कोई तो होगा आपकी नजर में बड़ा, कौन कौन है उधर?
नहीं नहीं देखिए अभी करण जौहर, करण जौहर जो है वो अपने पिताजी के बनाए हुए एम्पायर और रियासत पे इस तरह से बैठे हुए हैं, उनके खिलाफ मैंने उन्होंने मुझे कहा था लंदन में जाकर उन्होंने कहा था, मैं उसको कहता हूँ कि निकल जाए फिल्म इंडस्ट्री से, सेम भाषा यूज़ करते हैं, अरे गूगल करिए ना आप, निकल जाइए फिल्म। उनका बहिष्कार हुआ, सारे देश ने थूका था उन पे कि आप कौन होते हैं इसको धमका के निकालने वाले। तो कितनी गंदी बात उन्होंने कही ना। तो इससे पता चलता है कि अगर उनके पिताजी जो यश जौहर खुद होते वो कभी ऐसे नहीं कहते। यश चोपड़ा ने खुद जो है वो शाहरुख खान को बनाया है। वो लोग, उनकी इंटेग्रिटी अलग थी, क्यों? क्योंकि वो ज़मीन से जुड़े हुए थे।
आप शाहरुख खान को मानती है कि he is a real star?
Of course, देखो जो जो इंसान खुद स्ट्रगल करके बने हैं ना, उनमें उनकी इंटेग्रिटी को आप चैलेंज नहीं कर सकते। लेकिन जो माँ बाप के पैसे पे बैठ के खा रहे हैं ना, वो वो लोग जो है वो इस तरह की बातें, निकल जाओ, चले जाओ, यहाँ से जाओ, ये हमारा है, हम करेंगे, अरे फिर छोटे छोटे बच्चों की तरह बातें करते हैं और फिर उनको पप्पू कहते हैं, फिर उनको बुरा लगता है।
तो बॉलीवुड में छोटा कौन दिखता है आपको? पप्पू, मतलब आप, आप
देखिए, मैं अभी I don't want to get into all of that.
ji,
आप सब आप जानते हैं कि जो पूरी फिल्म इंडस्ट्री है वो परिवारवाद से भरी, भरी हुई है। एक इनका पूरा ग्रुप है, जिन्हीं चाहे वो लड़कियां हों या लड़के हों, उन्हीं को प्रमोट किया जाता है, उन्हीं की फिल्में बनती है, बाहर आउटसाइडर्स को आने नहीं दिया जाता है। तो इस तरह से खैर प्रत्यक्ष को प्रमाण की क्या जरूरत है, आप क्यों चाहते हैं मेरे मुँह से निकले?
पर आप, आपको लग,
और मैंने आज तक जो वहाँ पे क्या कम बोला है जो आज,
लेकिन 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 आप, आपको भी मतलब आपकी एक फिल्म आई थी पंगा, आपको भी पंगा लेने की आदत है इन सबसे।
अरे मुझे नहीं है, ये लोग मुझे ढूंढते हैं, ये लोग मुझे ढूंढते हैं और इन लोगों को जो है लिटरली मैं कहती हूँ कि मैंने कभी सोचा था कि विक्रमादित्य मेरे अपोनेंट होंगे यहाँ पे, आप कभी सोच सकते हैं?
वो अचानक कांग्रेस ने अचानक उनको ओपोनेंट बना के दे दिया, पहले तो कोई और लड़ने वाले थे, पहले फिर विक्रमादित्य आगे, मतलब इस पूरे एरिया में सबसे धाकड़ कैंडिडेट वही माने जा रहे हैं।
तो फिर तो फिर वो तो फिर तो मैं वही कह रही हूँ, मैंने थोड़ी ना सोचा था। और सबसे बड़ी बात, जो फिल्म इंडस्ट्री में जाकर मैंने कहा था कि मुझे इल ट्रीट करो और मुझे जो यहाँ से निकालने की कोशिश करो, ये लोग खुद मुझे ढूंढते हैं, खुद जितना पप्पू गैंग है खुद मुझे ढूंढता है और फिर जी खुद बाद में कहते हैं हमें बर्बाद कर दिया।
लेकिन ऐसा नहीं है कि आपकी लोग प्रशंसा नहीं कर, करते। मैंने आयुष शर्मा, उन्होंने,
उद्धव ठाकरे, उद्धव ठाकरे, मैंने उसको बोला, क्या आप सोच सकते हैं, मैंने उनको बोला कि आप आओ और मुझसे बैल मुझे मार, वो तो उन्होंने खुद मुझसे पंगा लिया। और वो, और जब राज ठाकरे होते तो उनकी और मेरी जबरदस्त दोस्ती होती। उनकी इंटेग्रिटी अलग है, इनकी इंटेग्रिटी अलग है। और आइडियोलॉजी की बात नहीं है, बात वही पप्पू परवरिश की है।
आपने आपने उद्धव ठाकरे से पंगा क्या लिया? भारतीय जनता पार्टी ने उद्धव ठाकरे की पार्टी तोड़ दी। वो पार्टी मतलब बची नहीं है, अब उद्धव ठाकरे बचे हैं, आदित्य ठाकरे बचे हैं, और मतलब उनके साथ उनके बाकी नेता हैं।
और अरे फिर ये लोग, मैं वही कहती हूँ इनको, विक्रमादित्य को भी, कि तुम्हारे पास दो दो मिनिस्ट्रियां हैं, अब ये सत्ता की भूख ऐसा ना हो जो था वो भी तुम्हारे हाथ से जाए।
राम मंदिर की प्राण प्रतिष्ठा की बात करते हैं, आप भी वहाँ थी, मैं भी वहाँ था, हमारा ये सौभाग्य था कि हमें वो मौका मिला। क्या आपको लगता है राम मंदिर इस चुनाव में विषय है, क्योंकि आप हर जगह जय श्री राम के नारे भी लगाती हैं, हम बाकी भी रैलीज में जाते हैं वहाँ पर भी इसी तरह होता है, प्रधानमंत्री मोदी की रैली में, गृह मंत्री अमित शाह की रैली में, जेपी नड्डा साहब की रैली में भी होता है। तो राम मंदिर क्या मुद्दा है या फिर भावना का विषय है?
देखिए, एक तो ना मुझे कई बार ना मासूम सवाल जो मीडिया वाले पूछते हैं ना, मुझे बड़ी हैरानी होती है कि वो वाकई में इतने मासूम हैं कि
जी। अच्छा, आपको मैं, मैं चालाक दिख रहा हूं।
नहीं, जो पार्टी ने अपने मैनिफेस्टो में ये लिखा हो कि हम राम मंदिर बनवा के देंगे,
और इसी हिमाचल से ऐलान हुआ था, पालमपुर से।
तो नेचुरली आप ऐसी बातें पूछते हैं। अगर अगर उनके मैनिफेस्टो में ये है कि वो जो देश की जो एक देश की जो एक चेतना शक्ति जो है उसने एक एक संघर्ष पूरा खड़ा किया है, एक पूरी जो मूवमेंट हुई थी जो अशोक सिंघल से लेके जो एल के आडवाणी जी ने जो करी थी, जिसमें अटल जी भी थे पूरी, तो वो जो मूवमेंट है आप उसको अंडर प्ले नहीं कर सकते कि फ्रॉम नोवेयर जो है ये राम जी का मुद्दा नहीं, एक मूवमेंट हुई थी भाई, वहाँ जलियांवाला बाग की तरह गोलियाँ चली थी, वहाँ कार सेवक मरे थे। तो उसके बाद में अगर एक देश है वो कह रहा है कि भाई हमारे रामलला जो वो टेंट में सोए हुए हैं, और एक पार्टी है वो कहती है कि हाँ आप हमें, और ऐसा नहीं है कि they are in power और दे फ्रॉम स्क्रैच, तो पार्टी ने राम मंदिर बनाया है देश के लिए या देश ने ये पार्टी बनाई है राम मंदिर के लिए? प्लीज अंडरस्टैंड टू थिंग्स, या देश ने ये पार्टी बनाई है राम मंदिर के लिए।
बहुत बहुत नहीं, बहुत इंपॉर्टेंट बात कह रही हैं आप।
अब इन बा, इन बातों को अंडरलाइन कैसे कर सकते हैं? मेरा मानना है और जो प्रत्यक्ष है, देश ने ये पार्टी बनाई है राम मंदिर के लिए, है ना। तो अब राम मंदिर ही राम मंदिर है सब जगह। ये देश की चेतना शक्ति का ये कमाल है जो राम मंदिर बन के आया है।
मेरा अगला अगला सवाल है, क्या आपको लगता है कि इस दौर के चुनाव में, खासतौर पर 2024 में, राष्ट्रवाद भी एक महत्वपूर्ण मुद्दा है, और जिस तरह से विपक्ष बार बार प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पर, bjp पर अटैक करता है कई मुद्दों को लेकर, क्या आपको लगता है कि वो विषय भी हैं, बेरोजगारी, महंगाई?
राष्ट्रवाद जो है वो एक एलियन कॉन्सेप्ट था हमारे देश के लिए कि मुझे जो है एक अपने देश के प्रति जो है वो एक प्रेम होना चाहिए और सेंस ऑफ जो है इंटेग्रिटी और प्राइड होनी चाहिए। ये इसी को नेशनलिज्म कहते हैं ना कि my my country is the best, that is essentially nationalism.
जी ji
तो ये ये जो भावना है, ये भावना को कहीं ना कहीं जो है वो हीनता से जोड़ा गया था। आप सोच लीजिए जो उनकी क्या मानसिकता होगी जो इस भावना को हीन समझते हैं। कहीं ना कहीं उनके उद्देश्यों में, उनके जो लक्ष्य हैं कि इस देश के टुकड़े होने चाहिए, उसमें जो है ये जो हमारे देश, ये भावना जो उठ के आ रही थी उसमें ये एक रोड़ा बन रही थी, तो इस भावना को हीनता से जोड़ा गया था।
जी
ये एक पार्टी है जो राष्ट्रवाद को बढ़ावा देती है और उससे क्या है ओवरऑल जो है हमारी, चाहे वो स्टार्टअप्स हो गए, इकोनॉमी हो गई या सेना बल हो गए या, या सीमाएं हो गई, उनको एक सशक्तिकरण मिलता है। तो नेचुरली सी बात है, ये इनका मेन एजेंडा है भारतीय जनता पार्टी का।
जी आ,
राष्ट्रवाद जो है वो मेन एजेंडा है। तो राष्ट्रवाद एक हो गया। और नंबर टू, हमारी इकोनॉमी जो है वो पूरी दुनिया के लिए देखने के लिए ग्यारहवें नंबर से पाँचवें और तीसरे नंबर पे जाने के कगार पे है। तो नेचुरली जो है हमारा देश बहुत तरक्की कर रहा है और उसमें जो है अगर आपको बाल की खाल खींचनी है, दो लोगों को पकड़ के कि भाई ये बेरोज़गार है, तो जो आप साठ सालों में नहीं कर सके उससे कई ज़्यादा दस सालों में करके दिखाए, आप और भी करके दिखाएंगे।
महिला सशक्तिकरण पे आपने बहुत बड़ा काम किया है, मतलब फिल्मों के जरिए, अब आप राजनीति में हैं। हाल ही में दिल्ली में swati maliwal आम आदमी पार्टी की राज्यसभा सांसद हैं, उनके साथ एक सीएम हाउस के अंदर दुर्व्यवहार हुआ, शिकायत उसकी हुई, अरविंद केजरीवाल के पीए को अरेस्ट कर लिया गया है और आम आदमी पार्टी कहती है ये सब कुछ bjp ने करवाया है। इसको आप कैसे देखती हैं?
<laughs> हाँ यार, मुझे एक बात समझ नहीं आती। एक तो एक सीएम है, वो भी जिस तरह से मैं कहती हूँ कि एक पेरोल पे एक सीएम है, जिस बाहर
जी, अब बाहर आए हैं बेल पे, interim bail, interim bail,
sorry interim, हाँ, जो एक एक सीएम है वो इंटरिम बेल पे बाहर आए हुए हैं और कहते हैं कि मैं जो है वो सत्ता नहीं छोड़ूंगा। और उनकी जो है ये
आम आदमी पार्टी की राज्यसभा सांसद।
राज्यसभा सांसद उनके खुद के पीए उनकी बीटिंग करते हैं, उनके खुद के पीए। तो क्या भारतीय जनता पार्टी की आत्मा उनके हाथों में घुसकर उनकी बीटिंग करे? ये किस तरह की बात है, मुझे समझ नहीं आता है। I felt violated.
चलिए, आपने हमें समय दिया, लेकिन चलते चलते मैं रैपिड फायर राउंड पूछूंगा, तीन नाम लूंगा, उस पर आपको अपनी राय देनी है। आ, पहला नाम प्रियंका गांधी वाड्रा,
जब भी मैं उनको देखती हूँ तो मुझे लगता है कि कहीं ना कहीं उनको जो है एक कैरिकेचर ऑफ इंदिरा गांधी बनाने की कोशिश की जा रही है।
बताने की बनाने की कोशिश हो रही है। चलिए, अगले आ, नेता हैं राहुल गांधी।
राहुल गांधी को देख के तो मुझे सच में तरस ही आता है, ऑनेस्ट।
क्यों आता है आपको तरस?
<laughs> मुझे मुझे वो बहुत बेचारे लगते हैं। मुझे लगता है कि उन उन उनके साथ में वो सब हो रहा है, किया जा रहा है उनके साथ में, उनके बस की नहीं है, लेकिन उनकी माताजी उनको छोड़ती नहीं है।
पर उनकी बहन कह रही है पीएम बनने वाले हैं वो इस बारी, क्यों लगता है आपको?
वो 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 कहाँ पीएम बन सकते हैं? आपको लगता है कि भैया जो इंसान चांद पे आलू उगाना चाहता है फिर वो एकदम ब्लैंक हो जाते हैं कभी कभी बात करते करते, ऐसे थोड़ी कि कोई।
आपने उनकी स्पीचेस सुनी है कभी?
मैंने सुनी है उनकी स्पीचेस, और सुनने लायक उनकी स्पीचेस में कुछ भी नहीं है।
जी,
वो बात भी नहीं ढंग से कर पाते हैं, ऐसा लगता है उनको पर्चियां दी होती हैं। और एक दिन तो उन्होंने, मैंने वो नज़ारा देखा था, वो जाके प्रधानमंत्री को उनके गोद में बैठ के उनको हक कर लिया और और कहते मोहब्बत की दुकान मुझे खोलनी है, फिर जाके ऐसे आंख मार दी। क्या मतलब वो एक कार्टून कैरेक्टर यार, कम ऑन यार, मुझे हंसी आती है, मुझे एकदम कार्टून लगते हैं वो।
बिल्कुल आखिरी सवाल है ये, ये वाला चुनाव खत्म होने के बाद आप भी परिवार को अपने बढ़ाना चाहेंगी? You you also want to get married? और वो बॉलीवुड से होगा कि राजनेता होगा? आप ये सवाल तो पूछना बनता है आखिर में।
बॉलीवुड से तो डेफिनेटली नहीं। I am from a very simple Rajput Kshatriya family, so it will be somebody, he will be somebody From outside film industry.
Outside film industry. तो माता जी तो आपकी बोलती होंगी जल्दी करो, कब कर रही हो, बोलती हैं कि नहीं बोलती?
अब इस माहौल में कैसे शादी करें, आप खुद ही सोचिए।
जी जी, चलिए, आपने हमें अपना समय दिया, आपका बहुत बहुत शुक्रिया और आपको ऑल the best आपके चुनाव के लिए। आप लोकतंत्र के महापर्व में अपना भाग्य आजमा रही हैं, आपकी पार्टी ने आपको बहुत बड़ी जिम्मेदारी सौंपी है, उसके लिए आपको एक बार फिर बहुत बहुत शुभकामनाएं। Thank you so much Kangana ji.
धन्यवाद।